बच्चों, आज आपका नया चेप्टर है मानो जीवन पर पर्यावरण का प्रभाव पर्यावरण के अंतरगत केवल बाहरी वातावरण यानि की वायू ही नहीं आती है बच्चों पर्यावरण के अंतरगत ही आती हैं इसमें भूमी, पानी, पर्वत, खनिच्पदार्थ सब ही आते हैं इनका मानो जीवन पर क्या प्रभाव परता है आपको इस चेक्टर में यही बताया जाएगा वैसे तो पर्यावरण के अंतरगत हमारे आसपास का भगौलिक वातावरण के अत्रिक हमारे समझिक पर्यावरण यानि हमारे आसपास के रहने वाले लोग, हमारे आसपास रहने वाले व्यक्ति भी प्रभाव डालते हैं अभी पर्यावरण के अंतरगत भालत है लेकिन इस शेक्टर में आप उसी слов पिष्ञेत former के बताया जाहेग कि पर्यावरण का शाम्दिक डीन क्या है यानि पर्यावरण किसे कहते हैं पर्यावराण के अंतरगर्ट हमारे चारों तरफ हमारे आसपास का वातावरण की पर्यावरण कहलाता है आसपास का वातावरण यानि परिस्तितियों की बात हो रही है कैसा मौसम मौसम वहां की जलवाई वहां की मिट्टी कितना प्रभाव हमारे उपर डालती है यानि हमारे आसपास का वाता परियावरन को मुख्यता तीन भागों में बाटा गया है बच्चों पहला भागोलिक परियावरन दूसरा सामाजिक परियावरन और तीसरा सांस्कृतिक परियावरन भागोलिक परियावरन के अंतरगत, वायू, मिट्री, परवत, नदिया, पहार, पेड़, पौधे ये समस्त वस्त्वें आती हैं और ये मानव जीवन को कितना प्रभावित करती है ये मानव जीवन इनको कितना प्रभावित करता है वह है इस चेप्टर में आपको बताया जाएगा इसके अलावा सामाजिक परियावरण के अंतरगत हमारे आसपास के व्यक्ति आसपास सामाज में रहने वाले लोग, लोगों का मानोजीवन पर क्या प्रभाव करता है यह मानोजीवन को बहुत ही प्रभावित करते हैं जैसा आसपास का वाताबरण होगा वैसे ही वहां के रहने वाले लोग हो जाते हैं जैसी वहां की बोली भासा, जैसे वहां के देती रिवाद, जैसी वहां की संस्कृति वैसा ही वहां के अन्य लोग भी उसको धीरे-धीरे मानने लगते हैं यानि की आसपास का बातावरण जैसा होगा वहां के रहने वाले लोग जाते हैं जो तिवार मनाये जाते हैं धीरे धीरे बच्चे बच्पन से ही बच्चे उन्हें देखकर उन चीजों को किसी विद्याले में सीखने की जरूरत नहीं किसी अध्यापा को बताने की जरूरत नहीं बच्चे परिवार सही धीरे-धीरे बच्चपन सही उन्हें ज्यादा तर चीजे धर्म के विशे में तूतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतुतु जीवन नहीं प्रतेक पराणी के जीवन का आधार वाई है और आप सभी भी हमारे आज़पास के वाताबरण पर निर्भर करती है, वायू में सभी गैसों का मिक्शर होता है, समांगी मिक्शरण होता है, ये तो नहीं कहा जा सकता कि हम केवल वायू में केवल ऑक्सीजन ही लेते हैं, क्योंकि वायू में गैसों का मिस्रण होता है जिसमें वायू का प्रतिशत नाइटोजन से कहीं ज़्यादा कम होता है वायू का प्रतिशत ऑक्सीजन का प्रतिशत केवल 28% होता है जबकि नाइटोजन का प्रतिशत 78% होता है यदि आक्सी क्योंकि बच्चों आप सभी को पता है कि जो ओक्सीजन गैस होती है वो जलाने में सहायक होती है और इसी कारण यदि हम ये कहें कि हम इसे यदि हम केवल ओक्सीजन गरहन करना चाहें तो ऐसा संभो नहीं होगा इससे हमारी जो स्वसन अंगतंतर हैं वो जल और अच्छे परियावरण से प्रित्वी की उर्वरक शक्ति बढ़ती है शुद्ध जल की प्राप्ति भी में अच्छे परियावरण से ही होती है जंगलों को काटने से कई समस्याएं जैसे बाड़, सूखा, आजी हो सकते हैं वनों से विभिन प्रकार की और शदिया प्राप्त होती हैं जो कई रोगों में काम आती हैं तो ये बचों ये रहे परियावरण से लाब अब परियावरण का जन जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है बचों परियावरण से ही यदि हमारे आजपास का वातावरण परियाप्त संतुलित नहीं होगा यानि कि यदि बाहर की वायू, मिट्टी कहीं पर भी किसी प्रकार की छेण साड होती है तो उसका प्रभाव सीधे मानो जीवन पर पड़ता है चाहे वो वायू हो, वायू है यदि आप ज्यादा ऐसे छेत्मन हैं जहां पर ज्यादा कारखाने हैं ज्यादा यातायात के साधन चलते हैं वहा पर आपको सुद्धुस्वस्भण योग वायू नहीं मिलेगी पेड़ पौधों की संख्या कम है तो आपको आपको जो वायू मिलती है उसमें ऑक्सीजन का प्रतिशत कम होगा जिससे आपको स्वास संबन्धी कई रोग हो सकते हैं बचों यदि वायू में नाइटोजन का प्रतिशत अधिक हुआ तो भी वायू अशुद होगी और यदि ऑक्सीजन का प्रतिशत कम हुआ तो भी वायू अशुद होगी यानि पेर पौधो को परियात्यमात्रा में लगाना चाहिए यदि वातावरण में अधिक शोर सराबा होता है तो भी ध्वनी परदूशन होता है जिससे मानव मस्तिस्क पर बुरा प्रभाव पड़ता है व्यक्ति की सुनने की छमता समझने की छमता कम हो जाती है व्यक्ति उचा बोलने लगता है यानि की पर्यावरण का मानव जीवन पर सीधा सीधा प्रभाव पड़ता है यानि की पर्यावरण को संतुलित रखना चाहिए इसके साथ कोई छेर्चान नहीं करनी चाहिए बचों पर्यावरण के अंतरगत मिटी वायू जल सभी आते हैं और प्रदूशन का अर्थ ये है कि यदि मिटी में जो भी ततो होने चाहिए यदि उनमें कम या ज़्यादा होते हैं तो वा प्रदूशन है वायू में जो भी गैसे होनी चाहिए यानि नाइटोजन कर्बन डायागसाइड ऑक्सीजन या अन्ने गैसे अन्ने गैसों का अर्थ यहां पर वो है कि हमारे आस पास का वातावर्ण जैसा होगा उसमें गैस तो वन परसंट से ज्यादा होती है तो ऑक्सीजन अशुद माने जाती है और वह स्वसन योगिन नहीं होती है तो इसी प्रकार यदि अन्ने गैसों में ऑक्सीजन का प्रतिशत छोड़ कर यदि अन्ने गैसें गैसों के मात्रा कहीं भी कम या जादा होती है तो वह वायू अशुद्ध माने जाती है और प्रदूशन का अर्थ है कि वाई हो मृदा हो जल हो यानि कोई भी हमारे आसपास के वातावरण का कोई भी वस्तु हो कोई भी चीज हो यद उनके साथ कोई छेंचान होती है या उन में उनके प्रतिशत में कोई कमी आती है तो वह प्रदूश्यत माने जाती है और प्रदूशन के क्या कारण है यानि प्रदूशन किन कारणों से वाई हो जल हो मृदा हो यह क्यूं प्रदूश्यत होते हैं बचों तो इसके कारण भी हम ही हैं मानों ही हैं हम अपने बिभी नि एचान करते हैं जिससे हमारा पर्यावरान परदूशित हो जाता है सबसे पहला है घरे दू अपमार्चक यानि घर का कुड़ा बाहर निकाल फेक देते हैं, रैपर्स कहीं भी खाकर फेक देते हैं, छिलके कहीं भी फेक देते हैं या फिर साबून सर इत्यादी घोलते हैं और उनको बाहर नालियों में जाकर वो पानी में जल में मिल जाते हैं वो जल को पुदूशित करते हैं उड़ा कहीं भी फेक देते हैं मिर्दा पुदूशित होती है तो इस प्रकार हम अपने घर के अपमारजुकों को उचित वेवस्था ना होने पर सौच की उचित वेवस्था ना होने पर खूले में ही सौच करने से मिर्दा पुदूशित होती है विभिन प्रकार के अन्य रोगान भी उत्पन होते हैं जो वायू में फैल कर रोगों से लोगों को ग्रशित करते हैं इस प्रकार वायू प्रदूशित होती है वर की इतनाशक पादार्थ का अत्यदी कि उत्यदिक प्योंकरने पर भी दा यानि कि और द्योगी पदा जो बीविन परकार के फैक्ट्रियां हैं और द्योगी केंद्र हैं वहां से निकलने वाली बीविन परकार की गैसे अपसिष्ट पदार्थ निकल कर वहां से वातावरन को जो गैसे हैं वो वातावरन की वाईव को अशुद करती हैं और वहां से ज यह अपसे इस प्रदात निकल कर नदियों में ही छोड़ दिये जाते हैं जिसे वहां का जल अशुद हो जाता है और यदि इनका उपयोग मानव करता है तो विभिन प्रकार के रोगों से ग्रशित होता है अगला है बच्चों धुआ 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 परियावरन में मिलकर वायू को अशुद बनाता है जिसमें की वायू में अन्य जितनी भी गैसे हैं उनका संतुलन बिगड़ जाता है और इस प्रकार अशुद वायू का सेवन करने से हम फेपड़े समंदी कई रोगों से ग्रशित कूडे कर्कट और लासों का लगो सड़ना यानी कि यदि कूडे करकट का उचित इस्थान पर निस्तायपन न किया जाए या लासों को इधर उधर कभी कभी जल में भी या जीव जन्तूओं के मर जाने पर इधर उधर वो सड़ते रहते हैं तो वो विभिन प्रकार की गैसे उनसे निकलती हैं जो स्वास्त के लिए कहीं ज़्यादा हानिकारक होती हैं और वो अप्सिस्त प्रदात ब्रदा को भी पुदुशित करते हैं बच्चों अगला है आपका ध्वनी बच्चों सबसे ज़्यादा वो आई को पुदुशित करने वाली यह ध्वनी ही ही है यानि कि विभिन प्रकार के याता यात के सात्वनों से लाउड्डिसपीकरों से बहुत अधिक सोर सराबे से वाई पुदुशित होती है और इसे प्रदूशन के कारण व्यक्ति की सुनने की छमता प्रभावित होती है यहां तक की व्यक्ति बहरा भी हो जाता है उसकी हिर्दय गती तेज हो जाती है यानि वो हिर्दय संबन्दी रोगों से भी ग्रसित हो सकता है रेडियो धर्मी पदार्थ यानि विभिन प्रकार के पटाखे जलाने से और अन्यरासाइनिक पदार्थों के बिनिमाय करने से विभिन प्रकार के रेडियो की पदार्थ उत्पन होते हैं जो वातावरन को प्रभावित करते हैं वातावरन पर्यावरन प्रदूशन को बढ़ करते हैं वायू का वायू को असंतुलित करते हैं वह घड़ जाता है बर्दा भी प्रदूशित होती है तो बच्छों यह प्रमुक कारण हैं जिनके कारण पर्या वरन प्रदूशन होता है अब आपको अगले वीडियो में आगे की चीजें बताई जाएंगी आज के लिए बस इतना है थैंक यू